Hello friends, welcome to my channel Z.A garden. Friends, आज मैं आपके साथ एक अपना nursery tour शेयर करने जा रही हूँ। प्लीज़ आप सभी लोग बने रहिए हमारे साथ और शुरू से आखिर तक देखिए। देखिए, मैं सबसे पहले स्टार्ट किया है मैंने एक छोटी सी नर्सरी थी जहाँ पर मैं मैं गई थी और जिस नर्सरी के जो भैया हैं मोहन, वो मेरे हस्बैंड से मिलने वाले हैं, मिलने वाले एक उनके समझ लिए फ्रेंड टाइप के हैं, तो वो बुला कर गए थे हम लोगों को कि आप मेरी नर्सरी में आइएगा, देखिएगा कि। तो मैं हम लोग वहाँ उस नर्सरी में गए तो देखिए ये सब प्लांट वहाँ पर मैंने देखे, वो सभी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। ये देखिए इस तरह से आप देख सकते हैं, देखिए कौन कौन से प्लांट हैं। ये देखिए ड्रेसीना के प्लांट हैं, यहाँ पर कितना अच्छा कलर हो रहा है, खुले में लगे हुए हैं ओपन एरिया में बिल्कुल। और बहुत सारी छोटी छोटी पौध लगी हुई है नर्सरी में। और मैंने कदम के पेड़ देखे, वहाँ कदम की पौध बहुत देखी, कदम जो एक होता है प्लांट। और ये देखिए वेरीगेटेड वाला चांदनी का बहुत बड़ा सा प्लांट लगा हुआ है। सब वहाँ पर तो ग्राउंड में ही लगे होते हैं प्लांट, तो प्लांट की ग्रोथ बहुत अच्छी होती है देखने के काबिल। और ये देखिए ये सब जो है ये वो है क्या कहते हैं, कनेर, कनेर है। बड़े बड़े भी प्लांट लगे हुए हैं उनकी नर्सरी में, छोटे छोटे भी बहुत प्लांट हैं, हर तरह के प्लांट हैं। शो प्लांट कम है वहाँ पर, इंडोर प्लांट्स कम है और आउटडोर वाले प्लांट ज़्यादा होते हैं उनके यहाँ। ये देखिए कदम की पौध लगी हुई है, ये कदम जो प्लांट होता है, कदम आप लोगों ने नाम सुना होगा, वही प्लांट है। और ये देखिए सारे खजूर के प्लांट लगे हुए हैं, चांदनी के बहुत देखिए कितने खूबसूरत प्लांट लग रहे हैं, चांदनी के इतनी अच्छी फ्लावरिंग हो रही है उसमें, बहुत सारे प्लांट लगे हुए, उन्होंने बहुत सारे इसी टाइप के प्लांट्स मुझे भी गिफ्ट किए हैं। और ये देखिए सागौन का पेड़ आपको सामने दिख रहा होगा, ये लंबा सा जो है, इस पेड़ की कीमत जो है एक लाख रुपए बता रहे थे वो लोग, एक लाख से भी ज़्यादा इसकी कीमत हो गई है। और जो लोग आते हैं लेने के लिए वो मांगते हैं, लेकिन हम लोग दे नहीं रहे हैं अभी। ये देखिए ये वाले प्लांट्स हमारे पास भी, ये देखिए इसमें हिबिस्कस में बड़ी अच्छी फ्लावरिंग हो रखी थी। और आप सभी लोग देख सकते हैं कितना प्लांट यहाँ पर तरह तरह का लगा हुआ है। जल्दी जल्दी मैं वीडियो बनाई तो बहुत डिटेल्स नहीं दिखा पा रही हूँ। ये देखिए मौसमी का पेड़ है, इसमें मौसमी लगी हुई है और एक बहुत बड़ा सा मौसमी का पेड़ उन्होंने दिखाया था, काफ़ी बड़ा सा। ये भी देखिए कदम की सब पौध लगी हुई रखी है। ये अशोक की पौध है यहाँ पर, बहुत सारे प्लांट्स की पौध थी। और मैं चाहती तो मैं सौ दो सौ प्लांट वहाँ से ला सकती थी, लेकिन मैंने मना कर दिया। मैंने कहा नहीं, इतने प्लांट्स का मैं क्या करूँगी और मुझे लगाने में भी दिक्कत आएगी और जगह भी नहीं है इतनी, तो मुझे बहुत कम प्लांट्स चाहिए हैं। तो ये देखिए ये दूसरी नर्सरी स्टार्ट हो गई जहाँ पर हम लोग गए थे कुछ इंडोर प्लांट्स लेने के लिए। और ये इस नर्सरी का नाम है सुबोध नर्सरी, ये हमारे यहाँ कायमगंज में पड़ती है। तो ये देखिए आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर बहुत अच्छे अच्छे बहुत ब्यूटीफुल प्लांट्स थे। यहाँ पर इंडोर प्लांट्स की नर्सरी है, इंडोर ज़्यादा होते हैं यहाँ प्लांट्स। आप लोग देख सकते हैं कितने अच्छे अच्छे से यहाँ पर देखिए बोनसाई वगैरह बने हुए हैं, बहुत अच्छी कटिंग कर रखी है प्लांट्स की। और ये देखिए जो पहाड़ों पर प्लांट्स होते हैं वो हैं। और ये है देखिए साइप्रस, साइप्रस का पेड़ है ये। साइप्रस जो होता है, जो जैसे मोर पंखी होता है उसी टाइप का होता है साइप्रस, ये उसका प्लांट है। ये बहुत सारे बड़े बड़े खूबसूरत प्लांट लगे हुए और बहुत महंगे हैं, कई कई सौ रुपए के प्लांट हैं। ये पाँच पाँच छः सौ छः सौ के एक प्लांट दे रहे थे वो, बहुत महंगे प्लांट थे। वहाँ पर मैंने ज़्यादा प्लांट बाई नहीं किए, जो मुझे जो ज़रूरत थी दो तीन प्लांट्स की वही मैंने ख़रीदे हैं, ज़्यादा प्लांट नहीं ख़रीदे। बस आप लोगों को दिखाने के लिए नर्सरी का मैंने वीडियो तैयार किया है, बनाया है, वो दिखा रही हूँ। ये देखिए सारे जो हैं यहाँ पर जो रोज़ प्लांट्स की पौध रखी हुई है, रोज़ प्लांट्स लगे हुए हैं।
बटन रोज़ था यहाँ पर, बहुत सारे बटन रोज़ के प्लांट थे और सभी देसी रोज़ थे। अभी हाइब्रिड वाले रोज़ उनकी नर्सरी में नहीं आए हैं, फरवरी तक आएँगे तब मैं दोबारा कभी अगर गई तो लाऊँगी, या फिर वो भैया मुझे खुद लेकर दे जाएँगे। ये देखिए आप सभी लोग देख सकते हैं, सारे रोज़ रखे हुए हैं यहाँ पर, सब रोज़ के प्लांट हैं। बिल्कुल रोड के साइड में ही ये नर्सरी है। और ये देखिए सब यहाँ पर अरेलिया की वैरायटी रखी हुई हैं। यहाँ पर ये है क्रिसमस ट्री वगैरह हैं, देखिए यहाँ पर रखे हुए हैं ये ये सारे प्लांट्स हैं तरह तरह के जो हैं इंडोर प्लांट्स यहाँ पर देखे मैंने, बहुत अच्छे लगे प्लांट्स, लेकिन सभी प्लांट ख़रीद नहीं सकती थी इसलिए मेरे पास अब जगह नहीं है। और ये देखिए कैलेथिया है, मैं कैलेथिया का एक प्लांट लाई थी वहाँ से, अभी और भी दिखाऊंगी आपको। कैलेथिया के बहुत सारे प्लांट वहाँ पर रखे हुए थे। ये देखिए ये है कैलेथिया का यहाँ पर बहुत बड़ा कलेक्शन उनका था, बहुत सारे प्लांट रखे हुए थे। यहीं से मैंने कैलेथिया जो है वो बाई किया है, हंड्रेड रुपीज़ का दिया है, बहुत अच्छा, बहुत ही हेल्दी प्लांट है। और ये देखिए यहाँ पर ये अरेलिया की वैरायटी रखी हुई थी, ये गेंदा है यहाँ पर, ये एक अरेलिया का प्लांट भी मैं लाई थी, सिर्फ सिक्सटी रुपीज़ का अरेलिया का प्लांट मुझे बहुत सस्ता लगा। डाइफेनबेकिया के देखिए प्लांट्स हैं, छोटे छोटे हैं, ज़्यादा बड़े नहीं हैं, लेकिन अच्छे प्लांट्स थे, वो भी हंड्रेड के ही दे रहे थे वो लोग। कुछ मैं वांडरिंग जू की कटिंग भी लाई वहाँ पर, उनसे मांग के मैंने कहा मुझे दे दीजिए, थोड़ी कटिंग उन्होंने दी है, मैंने कहा पैसे ले लीजिएगा, लेकिन उन्होंने पैसे नहीं लिए। एग्लोनिमा की बहुत सारी वैरायटी थी वहाँ पर, एग्लोनिमा मेरे पास हैं ऑलरेडी, तो इसलिए मैंने नहीं ख़रीदे हैं ज़्यादा। और ये देखिए ग्रीन नेट में सारे प्लांट्स जो हैं, ये इंडोर वाले प्लांट्स यहाँ पर जो है बहुत अच्छा लग रहा था वहाँ देखकर बहुत, लेकिन थोड़ी देर पहले बारिश हो चुकी थी इसलिए बहुत दिक्कत हो रही थी। और ये देखिए अभी थर्ड नर्सरी में एंट्री की है मैंने, ये तीसरी नर्सरी मैंने विज़िट किया था, तीसरी नर्सरी है ये। और इसका नाम पता नहीं शिवा शिवाय कुछ इस टाइप का नाम था, मैं भूल गई थोड़ा सा, लेकिन मुझे कुछ कुछ याद है। यहाँ पर भी इंडोर प्लांट्स बहुत थे, लेकिन फिर भी जो प्लांट्स मैं चाह रही थी वो मुझे यहाँ नहीं मिल पाए। यहाँ से भी मैंने कुछ प्लांट्स बाई किए हैं, वो बताऊँगी आपको लास्ट में। ये देखिए आप लोग देख सकते हैं इतने प्लांट यहाँ पर रखे हुए थे, बहुत सारे प्लांट हैं, बहुत खूबसूरत था ये एरिया पूरा इनका नर्सरी का। और एक हट टाइप की जो बीच में उन्होंने बना रखी है, अभी आपको दिखाऊंगी, वो बहुत खूबसूरत लगी मुझे। ये देखिए, ये देखिए एक उन्होंने हट बना रखी है यहाँ पर, देखिए आप लोग देख सकते हैं कितना खूबसूरत ये एरिया लग रहा है। तो प्लीज़ आप लोगों को हमारा वीडियो अच्छा लगे तो उसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हाँ तो फ्रेंड देखिए ये सारे प्लांट्स हैं, छोटे बड़े सब तरह के प्लांट्स, हर प्लांट्स यहाँ पर दिख रहे थे। बहुत बहुत सारे प्लांट्स हैं, लेकिन ये लोग बहुत महंगे देते हैं। छोटा सा भी प्लांट जो है हंड्रेड रुपीज़ तक से कम नहीं होता है। ये देखिए एक्सोरा के प्लांट है, ये सब जो है साठ साठ रुपए के दे रहे थे पोली बैग में। बहुत छोटे छोटे प्लांट हैं, ज़्यादा बड़े प्लांट नहीं है, लेकिन ये लोग इतना केमिकल वगैरह डाल के इसमें फ्लावरिंग कर देते हैं। और ये देखिए यहाँ पर जो है ये हिबिस्कस रखे हुए हैं, हिबिस्कस के प्लांट हैं।
तरह तरह के प्लांट देखिए यहाँ पर। तीसरी नर्सरी मैंने देखी थी, तीन नर्सरी का विज़िट किया था उस दिन। बहुत अच्छा लगा, पूरा दिन बहुत अच्छा गुजरा मेरा तो मुझे बहुत खुशी होती है नर्सरी जाके और प्लांट देखकर जो है लगता है खून बढ़ गया है बॉडी में। <laughs> और ये देखिए तरह तरह के प्लांट यहाँ पर हैं रखे हुए। मैं वहाँ से आंवले के प्लांट लाई हूँ, जो फर्स्ट नर्सरी में जहाँ मैं गई थी वहाँ से आंवले के दो प्लांट मैंने लिए। अभी लास्ट में आपको प्लांट भी दिखाऊँगी कौन कौन से प्लांट बाई किए मैंने। ये सब देखिए साइप्रस रखे हुए हैं। और ये देखिए आप दिखा, आपको दिखाएँ इसको, ये वो लोग ये बोल रहे थे, क्या बोल रहे थे, चकोतरा। ये चकोतरा है, बहुत बड़े बड़े हैं, कम से कम एक एक किलो वेट होगा इनका, बहुत बड़े बड़े से हैं ये। आपको ऐसे कैमरा से इतने बड़े नहीं दिख रहे हैं, लेकिन बहुत बड़े बड़े और बहुत वेट है इनमें। और ये शो के लिए लगा के छोड़े हुए हैं इन लोग, तोड़ते नहीं हैं वो लोग इनको। ये देखिए सारे छोटे छोटे से बहुत सारे तरह तरह के प्लांट रखे हुए हैं, क्रोटोन हैं बहुत सारे वैरायटी के। क्रोटोन मेरे पास खुद हैं पहले से, तो इसलिए मैं ज़्यादा क्रोटोन नहीं लाई। और ये इनके पास देखिए ये पॉट्स का भी अच्छा कलेक्शन था, सेरेमिक के पॉट्स थे, लेकिन ये भी बहुत महंगे दे रहे थे, इसलिए मुझे ज़रूरत भी नहीं थी तो मैंने लिए नहीं थे। मेरे पास रहने रखने की जगह नहीं है, बहुत कम जगह बची है, बहुत सारे प्लांट्स बढ़ते चले जा रहे हैं और प्लांट्स को और पॉट्स को रखने की जगह भी चाहिए होती है फ्रेंड्स, तो इसलिए मैंने जो है बहुत सारे प्लांट नहीं ख़रीदे हैं। जी, यहाँ पर बहुत अच्छे अच्छे प्लांट्स दिए गए। अब देखिए यहाँ से स्टार्ट हो गए हैं मेरे वो प्लांट जो मैंने बाई किए हैं। ये देखिए दो प्लांट टिकोमा है येलो कलर का, दो प्लांट टिकोमा के लाई हूँ मैं। और ये देखिए ये है लैला मजनू प्लांट कहलाता है, इसकी लीव्स जो है नीचे से रेड होती हैं और ये देखिए बहुत प्यारा कलर होता है, नीचे से रेड कलर होता है, ऊपर से ग्रीन होती हैं। ये दो प्लांट लाई हूँ मैं। जी, ये सारे प्लांट रिपोर्टिंग के लिए रखे हुए हैं, अभी मैं रिपोर्टिंग नहीं कर पा रही हूँ। और ये देखिए एक मोगरा है, ये मोगरे का प्लांट लाई हूँ, मेरे यहाँ है बहुत पुराना, बहुत बड़ा मोगरे का प्लांट है बेले का, लेकिन ये अलग टाइप का मोगरा है। ये बहुत घना वाला जो फूल होता है, गुच्छेदार फूल होता है, उसका ये प्लांट मैं लाई हूँ एक, ये मैं अपने गार्डन में लगाऊंगी। और ये देखिए फ्रेंड, ये कोई प्लांट है, ये उन्होंने नाम तो बताया था, मैं जानती नहीं हूँ उसके बारे में। इसमें फ्लावरिंग होती है, दो प्लांट उन्होंने इसके दिए हैं। और ये देखिए ऑरेंज ऑरेंज फ्लावर वाला, ये भी, इसका भी मैं नाम भूल गई, इसका पता नहीं क्या बताया था उन्होंने, मैं सर्च करके देखूँगी उस पर गूगल पर क्या नाम है। ये देखिए वाइट वाला चांदनी है, चांदनी का एक प्लांट पहले वो भैया दे गए थे, एक उन्होंने और दिया है चांदनी का। ये भी मैं अपने वहाँ बाहर जो मेरा गार्डन है, स्कूल की फील्ड में जो गार्डन बना हुआ है, वहाँ पर मैं इसको लगवा दूँगी ग्राउंड पर। ग्राउंड पर अच्छे हो जाते हैं। ये देखिए कनेर है, रेड कलर के फ्लावर आते हैं बता रहे थे इसमें, कनेर है ये। और कुछ प्लांट्स उन्होंने दिए हैं, ये हिबिस्कस के देसी हैं ये, लेकिन दो शायद प्लांट वाइट हैं और एक प्लांट जो है रेड वाला है, और एक देखिए वेरीगेटेड लीव्स वाला प्लांट भी है इसमें। जी, ये सारे वही प्लांट हैं।
जो मैंने जो है बाई की। अभी और भी हैं, बहुत सारे प्लांट बाकी हैं दिखाना आपको फ्रेंड। देखिए ये ड्रेसीना है, ड्रेसीना बेबी डॉल जिसको बोलते हैं, ये वो वाले दो प्लांट दिए हैं उन्होंने। ये बहुत प्यारे लगते हैं, मेरे पास पहले से भी है ये प्लांट। दो प्लांट थे पहले मेरे पास भी, एक प्लांट मेरा सूख गया है, ख़राब हो गया, एक प्लांट अभी है और दो प्लांट ये दिए। ये देखिए ड्रेसीना की एक वैरायटी है, इसमें पतली पतली सी लीव्स आती हैं, कलर्ड लीव्स हो जाती हैं। धूप में अगर आप रखेंगे, थोड़ी देर की धूप इनको मिलती रहेगी तो उनकी पत्तियों का कलर बहुत अच्छा हो जाता है। दो प्लांट ये वाले हैं ड्रेसीना के। और तीसरा ड्रेसीना ये दिया है उन्होंने, ड्रेसीना महात्मा जिसको बोलते हैं, जिसका लीव्स का कलर बिल्कुल रेड हो जाता है, एकदम रेड कलर की लीव्स। आपने वहाँ नर्सरी में मैंने जो स्टार्टिंग में दिखाया है तो आपने देखा होगा, वही वाले प्लांट ये है, लेकिन ये धूप में नहीं रखें, ये शेड में रखें, इसलिए इनका कलर चेंज हो गया है, ग्रीन हो गया है। लेकिन हम जब इसको सनलाइट देंगे, अच्छी धूप में रखेंगे, थोड़ा थोड़ा टाइम, एक दो घंटे इसको धूप अच्छी मिलेगी तो इसका कलर भी रेड हो जाएगा फ्रेंड। ये देखिए ये गिर गए छोटे छोटे से प्लांट है। और देखिए ये मैं बाई करके लाई थी, ये वाला भी उन्होंने भैया ने दिया था जिनकी नर्सरी में गई थी। ये वाइट वाला जो है वो है प्लूमेरिया है, वाइट वाला चंपा, जो वाइट कलर के बड़े बड़े से फ्लावर आते हैं। और ये देखिए ये दो बाई करके लाई हूँ मैं प्लांट हिबिस्कस के, ये हाइब्रिड वाले हिबिस्कस के, कलर इनका नहीं मालूम अभी क्या है, उन्होंने बताया जब फ्लावरिंग होगी जब ही कलर पता चलेगा। अब देखिए ये इसमें बड्स आ रही है, लेकिन पता नहीं चल रहा है किस कलर की, अभी बड्स थोड़ी सी चटक जाएगी जब पता चलेगा कलर क्या है। दो प्लांट ये लाई हूँ मैं जी। और दो प्लांट मैंने ये ख़रीदे थे, पहले भी मैंने आप लोगों को दिखाए हैं ये अपनी लाइफ में। तो ये देखिए ये कैलेथिया है, कितना प्यारा कितना खूबसूरत प्लांट है, बहुत हेल्दी प्लांट है। ये हंड्रेड रुपीज़ में मुझे बहुत सस्ता लगा। और ये एक अरेलिया लाई हूँ, बहुत छोटी छोटी लीव्स वाला, ये भी छोटा सा प्लांट है लेकिन बहुत अच्छा, बहुत हेल्दी प्लांट है। तो फ्रेंड बताइएगा आप लोगों को हमारे सारे प्लांट्स कैसे लगे। बहुत सारे प्लांट्स तो मेरे गिफ्ट में मिले हुए प्लांट हैं और कुछ प्लांट मैंने ख़रीदे हैं, ज़्यादा प्लांट मैंने ख़रीदे नहीं, सारे प्लांट्स ही मेरे गिफ्ट में मिले हुए प्लांट हैं। ये सारे प्लांट हैं मेरे, मैंने ऐसे बाल्टियों में कर कर के रख दिए थे, पुरानी ओल्ड बाल्टियाँ जो मैं अपने गार्डन में यूज़ करती हूँ कंपोस्ट वगैरह बनाने के लिए, वो बाल्टियाँ खाली थी, उसमें करके मैंने रख दिए ताकि हमारे प्लांट ख़राब ना हो और जब लगाना होंगे तो उनको लगा लेंगे। तो फ्रेंड आपको हमारी वीडियो कैसी लगी प्लीज़ बताइएगा। Thanks for watching.